नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Pak Vidhi में। तो आज मैं आप लोगों के लिए चना दाल का एकदम दानेदार लड्डू बनाने का बहुत ही आसान और नए तरीका लेकर के आई हूँ, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और इसे बनाना एकदम आसान है। तो चलिए फिर लड्डू बनाना शुरू करती हूँ। तो इसके लिए मैं रात भर एक कटोरी चना को भिगो कर पानी में रखी थी। तो इसको दो बार तीन बार पानी से बढ़िया से साफ कर लेंगे। अब लेंगे एक ग्राइंडर जार और इसमें आधा आधा डाल डालकर पीस लेंगे। तो इसको दरदरा ही पीसेंगे, अगर महीन हो जाए तो कोई बात नहीं। तो देखिए हमने इसको इस तरह से पीस लिए हैं। तो हमने इसका पेस्ट बना करके रख लिए हैं। तो चलिए अब इसका फटाफट से बड़ा बना कर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और इसका पतला पतला छोटा छोटा बड़ा बनाएंगे। तो इस तरह से बना बना कर तेल में डालते जाएंगे। तो एक बार में आसानी से जितना आ जाए उतना ही डालिएगा। तो इस तरह से छोटा छोटा पतला पतला बड़ा बना करके डालेंगे ताकि ये जल्दी पक जाए। अब इसको इस तरह से पलटा देंगे। इसे दोनों साइड से अलट पलट कर बढ़िया से पकाएंगे। तो इसको बीच बीच में इस तरह से एक साइड से दूसरे साइड पलटाते रहेंगे ताकि ये दोनों साइड से बढ़िया से पके। तो ये बहुत ही जल्दी बढ़िया से पक जाता है। इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए अब इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब इसको इस तरह से छन्नी से छान लेंगे और इसको थोड़ा देर इस तरह से रखेंगे तो बचा हुआ तेल नीचे आ जाएगा। अब बचा हुआ पेस्ट का इस तरह से छोटा छोटा पतला पतला बड़ा बनाकर तेल में डाल देंगे। इसे भी अलट पलट कर दोनों साइड से बढ़िया से पकाएंगे। तो देखिए ये बढ़िया से पक गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और बाकी का बचा हुआ बड़ा इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमने सभी बड़ा बना करके तैयार कर लिए हैं। अब इसको इस तरह से छोटा छोटा टुकड़ा में तोड़ लेंगे। तो सभी को इस तरह से छोटा छोटा टुकड़ा में बढ़िया से तोड़ेंगे। अब लेंगे एक ग्राइंडर जार और इसमें डालकर इसको इस तरह से दरदरा पीस लेंगे। तो देखिए हमने इसको इस तरह से पीस कर तैयार किए हैं। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कटोरा पानी और आधा कटोरा चीनी। तो मैं कम मीठा खाना पसंद करती हूँ तो इसीलिए आधा कटोरी डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप एक कटोरी डालिएगा। अब इसको इस तरह से मिला देंगे और इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। तो मैं इसमें ऑरेंज कलर डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा नींबू का रस इस तरह से पाँच छः बूंद निचोड़ देंगे।
अब इसको बढ़िया से इस तरह से मिक्स करेंगे और इसको आधी थार वाला चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी चिप चिप करने लगा है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसमें ये दरदरा पाउडर डाल देंगे और इसको बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब गैस को ऑन कर लेंगे और इसको एक मिनट इस तरह से चलाते हुए पकाएंगे। अब गैस को फिर से बंद कर देंगे और इसको बढ़िया से इस तरह से मिक्स करने के बाद इसको 10 मिनट के लिए ढक देंगे। तो ये 10 मिनट में ही चाशनी पीकर फूल गया है। अब इसको निकाल कर एक प्लेट में हल्का ठंडा होने देंगे। तो देखिए ये कितना बढ़िया हमारा बूंदी बनकर तैयार हुआ है। अब इससे थोड़ा सा बूंदी इस तरह से लेंगे और इसका एक गोल सा लड्डू बनाएंगे। तो सभी लड्डू इसी तरह से बना लेंगे। तो दोस्तों है ना इसे बनाना एकदम आसान, ना तो बेसन सानना और ना ही बूंदी बनाने का झंझट, बहुत ही आसानी से ये लड्डू बनकर तैयार हो जाता है। तो अब हम इसको इस तरह से सजा लेंगे। तो दोस्तों आज का रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और आप सभी भी इस रक्षाबंधन पर एक बार इस तरह से लड्डू बनाकर ज़रूर खाना।